नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GS Platform की यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग पर्यावरण के 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों को हल करेंगे। ये प्रश्न आपके आने वाले यूपी टेट एग्जाम में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित होंगे और आप विश्वास मानिए इन 30 प्रश्नों में से एक या दो प्रश्न जरूर ही आपके एग्जाम में आने ही हैं। वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, बुरा लगे तो डिसलाइक भी कीजिएगा। ठीक है, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, रंध्रों का खुलना और बंद होना किस पर निर्भर करता है? इसका सही आंसर है प्रकाश पर। रंध्रों का खुलना और बंद होना किस पर निर्भर करता है? प्रकाश पर। दूसरा क्वेश्चन, एंजाइम क्रियाशीलता का सर्वोत्तम ताप है, यानी कि बेस्ट टेम्परेचर क्या है एंजाइम रिएक्शन का? इसका सही आंसर है 25 टू 35, यानी कि 25 से 35 डिग्री सेल्सियस एंजाइम क्रियाशीलता का सर्वोत्तम ताप है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, अंकुरण के लिए बीजों को कम ताप पर रखना क्या कहलाता है? बीजों को अंकुरित होने के लिए कम ताप पर जो रखा जाता है वो क्या कहलाता है? इसको बोलते हैं बसंतीकरण। बसंतीकरण बोलते हैं कब? और बा और बा से आप याद भी रख सकते हैं, बीजों को कम ताप पर रखना, और ये भी बा से चालू है बसंतीकरण। वनस्पतियों के सड़ने से कौन सी गैस निकलती है? इसका सही आंसर है मीथेन। मीथेन का जो कार्बनिक सूत्र है वो सी एच फोर, तो वनस्पतियों के सड़ने से मीथेन गैस निकलती है। क्वेश्चन एक बार साइड यूपी टेट में ही पूछा गया था कि धान के खेत में कौन सी गैस पाई जाती है, तो धान के खेत में मी-, मीथेन गैस पाई जाती है। अगला क्वेश्चन, वायुमंडल में ऑर्गन गैस की कितनी मात्रा पाई जाती है? इसका सही आंसर है जीरो दशमलव नौ तीन परसेंट। फ्रेंड्स, आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि वायुमंडल में नाइट्रोजन गैस कितने प्रतिशत मात्रा में पाई जाती है, एग्जैक्ट दशमलव के स्थान में आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधों के सभी पोषक तत्वों से युक्त कार्बनिक पदार्थ क्या कहलाता है? इसका सही आंसर है ह्यूमस। ह्यूमस जो होता है वो पौधों के सभी पोषक तत्वों से युक्त कार्बनिक पदार्थ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु द्वारा उड़कर दूसरे स्थान पर पहुँची मृदा क्या कहलाती है? वायु द्वारा जो मृदा उड़ती है आंधी और तूफान में, तो वो क्या कहलाती है? उसको बोलते हैं बातोड़ मृदा, ओलियन सॉइल, बातोड़ मृदा। संसार का सबसे बड़ा लोएस मैदान किस देश में स्थित है? संसार का सबसे बड़ा लोएस मैदान चीन, चाइना में स्थित है। मृदा में औसतन कितना प्रतिशत कार्बनिक पदार्थ पाया जाता है? मिट्टी में कितना प्रतिशत कार्बनिक पदार्थ पाया जाता है? तो ये पाँच प्रतिशत कार्बनिक पदार्थ पाया जाता है मृदा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वाधिक कार्बनिक पदार्थ किस मृदा में पाया जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सर्वाधिक कार्बनिक पदार्थ किस मृदा में पाया जाता है? तो सर्वाधिक कार्बनिक पदार्थ जो है वो पीट मृदा में पाया जाता है। पीट मृदा में आपको याद रखना है सर्वाधिक कार्बनिक पदार्थ पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह मृदा जल जिसे पौधे अपनी जड़ों द्वारा अवशोषित करते हैं, वह मृदा जल जिसे पौधे अपनी जड़ों द्वारा अवशोषित करते हैं वो कहलाता है केशिका जल। केशिका जल वह मृदा जल होता है जिसे पौधे अपनी जड़ों द्वारा अवशोषित करते हैं।
अगला क्वेश्चन, सर्वाधिक उर्वर मृदा क्या कहलाती है? तो सर्वाधिक उर्वर मृदा होती है दोमट मृदा, और सर्वाधिक उर्वर मिट्टी होती है जलोढ़ मिट्टी। मृदा और मिट्टी में अंतर होता है। सर्वाधिक उर्वर मृदा दोमट मृदा, सर्वाधिक उर्वर मिट्टी जलोढ़ मिट्टी। नेक्स्ट, चूना प्रधान मृदा में उगने वाले पौधे को क्या कहा जाता है? जो चूना प्रधान मृदा में उगते हैं तो उनको कहा जाता है कैल्सीकोल्स। कैल्सीकोल्स कहा जाता है, या कैल्शियम से आप इसको रिलेट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? किस व्यक्ति ने सर्वप्रथम पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किया था? तो वो थे एजी टॉन्सले। इन्होंने सर्वप्रथम पारिस्थितिकी तंत्र शब्द का प्रयोग किया था। किस प्रकाश रंग में प्रकाश संश्लेषण होता है? यानी कि प्रकाश संश्लेषण की जो क्रिया होती है वो किस रंग की उपस्थिति में होती है? तो वो लाल व नीले रंग की उपस्थिति में होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में CO2 का क्या क्या होता है? CO2 का क्या होता है? ऑक्सीडेशन होता है या रिडक्शन होता है? तो इसका अपचयन होता है। क्या होता है CO2 का? अपचयन। नेक्स्ट क्वेश्चन, वे जंतु जो दूसरे जंतुओं का शिकार करके अपना भोजन प्राप्त करते हैं क्या कहलाते हैं? ये कहलाते हैं प्रीडेटर्स। इंग्लिश में भी आप देखो पर्यावरण में याद रखना सीखो वर्ड्स को, क्योंकि कभी-कभी ऑप्शन में आपको इंग्लिश, जैसे हिंदी में ये प्रीडेटर्स लिखा है ऐसे ही लिख के आ जाएगा, तब आपको कंफ्यूज होना पड़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, खाद्य श्रृंखला में ऊर्जा का प्रवाह किस दिशा में होता है? इसका सही आंसर है एक ही दिशा में। खाद्य श्रृंखला में जो ऊर्जा का प्रवाह होता है वो एक दिशी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पारिस्थितिकी विज्ञान में ऊर्जा मापने की इकाई क्या है? तो जो पारिस्थितिकी विज्ञान है उसमें ऊर्जा मापने की इकाई जो है वो ऊष्मा है। ऊष्मा ऊर्जा मापने की इकाई है पारिस्थितिकी विज्ञान में। अगला क्वेश्चन, एक वृक्ष के पारिस्थितिकी तंत्र का संख्या पिरामिड या जीव भार पिरामिड कैसा बनेगा? तो वो बनेगा भैया उल्टा। एक वृक्ष के पारिस्थितिक तंत्र का संख्या पिरामिड उल्टा बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक तालाब के पारिस्थितिक तंत्र का जीव भार पिरामिड कैसा बनेगा? तालाब के पारिस्थितिक तंत्र की बात हो रही है तो ये भी उल्टा बनेगा। फ्रेंड्स अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक ठोंक दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऊर्जा का रूपांतरण किस रूप में होता है? अब प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऊर्जा के रूपांतरण की बात कर रहा है तो वो होता है रासायनिक ऊर्जा के रूप में होता है। प्रकाश संश्लेषण क्रिया में ऊर्जा का जो रूपांतरण होता है वो रासायनिक ऊर्जा के रूप में होता है। नेक्स्ट, मरुस्थल में उगने वाले पौधे, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, एक आध बार पूछा गया है यूपी टेट में, तो यूपी टेट की प्रकृति जैसी रही है कि रिपीटेड क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं, तो याद रखना है आपको। मरुस्थल में उगने वाले पौधे क्या कहलाते हैं? मरुस्थल में उगने वाले पौधे जीरोफाइट्स कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पादप वृद्धि हेतु सबसे उपयुक्त है, पौधों की वृद्धि के लिए सबसे उपयुक्त है दोमट मिट्टी। कौन सी मिट्टी है? दोमट मिट्टी।
नेक्स्ट क्वेश्चन, घास स्थलीय पारितंत्र में संख्या का पिरामिड कैसा होता है? तो ये होता है सीधा। घास स्थलीय पारितंत्र में संख्या का पिरामिड सीधा होता है, तालाब वाले में भी सीधा होता है, वृक्ष वाले सॉरी तालाब वाले में उल्टा होता है और वृक्ष वाले में भी उल्टा होता है। नेक्स्ट, पारितंत्र में ऊर्जा का पिरामिड कैसा होता है? तो पारितंत्र में ऊर्जा का पिरामिड होता है सदैव सीधा। ये उल्टा सीधा वाले जो चार क्वेश्चन है इनको आप जरूर जरूर याद कर लेना, ये एग्जाम में पूछे जाने के लिए बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायुमंडल का वह क्षेत्र जिसमें बादलों का बनना, बिजली कड़कना, तूफानों व आंधियों का होना पाया जाता है, क्या कहलाता है? अब ये बात हो रही है वायुमंडल के उस क्षेत्र की जिसमें बिजली कड़कती है, तूफान व आंधियाँ आती हैं, तो वो क्या कहलाता है? ये कहलाता है क्षोभ मंडल। क्या कहलाता है? क्षोभ मंडल। इसको स्ट्रेटोस्फीयर भी बोलते हैं। तो ये आपको इंग्लिश और हिंदी दोनों में याद रखना है। नेक्स्ट, दस प्रतिशत का नियम देने वाले वैज्ञानिक कौन है? किस वैज्ञानिक ने टेन परसेंट लॉ, अब इंग्लिश में भी पूछा जा सकता है कि टेन परसेंट लॉ किसने दिया, तो टेन परसेंट लॉ जो दिया वो लिंडेमान ने दिया। लिंडेमान जो वैज्ञानिक थे उन्होंने टेन परसेंट लॉ का नियम दिया। खाद्य श्रृंखला से संबंधित नियम है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैव मंडल में एक ही जाति की संख्या को क्या कहते हैं? बहुत इजी क्वेश्चन है, लेकिन फिर भी कभी कभी होता है कि दिमाग चकरा जाता है, नहीं समझ में आता है। जैव मंडल में एक ही जात की जो संख्या होती है उसको जनसंख्या कहते हैं। ऑप्शन आपको दे देंगे जीव बार पिरामिड, ऐसे ही कुछ ऑप्शन दे देंगे तो थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है, आपको ये लगता है अरे इतना ईजी नहीं होगा, तो कभी-कभी ये भी हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वायु क्या है? वायु मिश्रण है, यौगिक है, क्या है? तो जो वायु है वो मिश्रण है। क्या है वायु? मिश्रण। तो फ्रेंड्स ये थे तीस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम यानी यूपी टेट एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे, और इनमें से एक या दो क्वेश्चन पूछे जाने की तो प्रबल संभावना है। आप एग्जाम के बाद ये पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, उससे आप मिला के देख लेना, एक या दो क्वेश्चन तो आने ही हैं। अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें, अपने व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर करें, फेसबुक पे भी शेयर कर दें। Sharing is caring friends. Thank you.